आतिफ ने अपने बंदों को चार क्रुपों में तक्सीम कर दिया था उसका इरादा था कि पाशा बलोनत विक्रम और चंदरपाल की रहश गाउं पर एक ही वक्त में छापा मारा जाए तांके टाइम की बच्चत के साथ तुश्मन को एक दुश्मन को एक दुसरे को आगा करने का मौका ना मिल सके वो खुद इस पाटी के साथ हो लिया जिसने पाशा की रहश गाबर हला बोलना था दो वैनों में सवार तस बंदे पाशा की रहश गाबर पढ़ते चले गए पाशा की रहश गाबर कोई इतना पचीता नहीं था कि उन्हें तलाश करने में कोई दिकत पेश आती, वो अभी तक उस मकान से 50-60 गल दूर थे कि एक काली वैगन उस कोठी से निकली और मुखालिफ सिमत में रवाना हो गई, आतिफ चीखती हुए ड्रैवर से बोला इसका ताकुब करो, और उसके साथ वो बाकी टाकी पर दूसरी वैगन वालों से मुखातिब हुआ, तुम लोग मकान की तलाशी लो, आम काली वैगन के पीछे जा रहे हैं एतियाद से अंदर दाखिल होना, ठीक है सर, उसे इचफाक की मुर्माना आवाद सुनाई दी, काली वैगन की रफतार काफी तेज थी, उन्हें भी उ हाद में तक वो फासला गटने की बजाए बढ़ गया था, और उसकी वज़ा ड्राइवर का मौताद पान था, वो तेजी में किसी बेगुना को मारने का रिस्क नहीं लेना चाता था, उसके बरक्स काली वैगन का ड्राइवर हर किसम के खतरात से बेन्याज था, रोड पर च इशारा तोड़ते हुए आगे बढ़ गई, उनकी वैगन के सामने दो कारें पहलू बेपहलू रुक गई थी, जिसकी वज़े से उनका रास्ता पुलाक हो गया, ड्राइवर ने तेजहारन बजा कर कार के ड्राइवर को रास्ता चोड़ने का इशारा किया, वगर वो वैगन सुजुकी कार को तकेलते हुए आगे ले गई, जोग में खड़ा पुलीस का सेपाई और कार का ट्रेवर हंका बग्का रह गए थे, मगर उने उनकी मुतलिक परवाल ने थी, थोड़ा सा रास्ता बनते ही ट्रेवर ने महारत से वैगन को आगे निकाला, साइडों से जाने वाली ट्रेविक से वैगन बचाते हुए वो सीधे रोड पर चड़ा और फिर खाली रोड पर ताकतवार वैगन फुल सेपीड से बागने लगी, इन चन्द लमों का फाइदा उठाकर काली वैगन काफी आगे निकल गई थी, जोग में खड़े पुलीस के सिपाई न काली वैगन के सिगनल तोड़ने का नोटस दिया होता तो इतनी जल्दी ना लिकल सकती, मगर बदकिस्मती से किराची की पुलीस मुझरिम तन्दीमों की बढ़ती हुई कुवत का मुकाबला करने में नाकाम है, यूं भी इन गरीबों के पास एक्तियारात ना होने के कि उस जैसी कीमती गाड़ी में कोई पासर शक्सियती बराजमान हो सकती थी, दूसरे चौक को भी दोनों वैगनों ने आंधी वा तुफान की तरंक क्रास किया, अपनी तमाम सर महारत परोएक कारदाने के बाफजूद काली वैगन उन से 50-60-60 की दूरी पर थी, और फिर उ उसने वैगन के पहुंचने से पहले रोड क्रास करके अपनी लैंड में जाना चाहा और उसकी ये खलती आतिफ क्वार्टी के लिए गहभी इम्ताद बन गई काली वैगन के ट्रैवर ने से टेरिंग काट कर वैगन को ट्रक के पीछे से निकालना चाहा मगर उसकी बदकिस्मती के तेजर रफ़तार वैगन उससे संबलना सकी और पल्टियां खाते रोड से नीचे जा गिरी इस तरह के उस पैयों का रुख आसमान की जानिर था इसके साथ ही हमारी आज के पीसोड के एक्तिताम हुआ कानिगर चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकान को प्रेस कर दीजिए ताके हराने वाली नहीं वीडियो आप तक बरवक्त पहुंच सके शुक्रिया झाल